आप सभी को मेरा नमशकार, दोस्तो SBA clerk के application form भरने की आल last date है, तो इसके अंदर हम बात करेंगे कि total form filling अभी तक कितनी हुई है, total registration number कितना है, registration number जो मैं बता रहा हूँ आपको इसके अंदर कई बार ऐसा भी होता है, कई बार लोग double registration करतें, तीन बार करतें, कुछ गलती हो ज मैंने जब चेक किया, अभी कितना registration number आया है, यह हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे, लेकिन इसके पहले मैं आपको बताना चाहूँँआ कि आप में से जो भी बच्चे banking की तयारी कर रहे हैं, या insurance sector के exam की तयारी कर रहे हैं, तो आप guidely का जो है premium bundle PDF course purchase कर सकते हैं, यह 5. 99 रुपीज से start है, अगर आप हमारा coupon code Gen12 लगाएंगे तो आपको extra discount मिलेगा, यह complete package है, link नीचे में description box में share कर रहा हूँ, तो आप महा से जाके इसकी पूरी detail देख सकते हैं, अब हम बात करें कि SBA clerk के registration number की तो अभी इनका निकल के आरदा 235 1541709, अभी approximately 8 बजे करीब का time ह हो रहा है, तो total इनके registration अभी तक हो लेते, 15,41,709 यानि 15,41,709 लोगों ने अभी तक register कर दिया है, देखो registration तो काफी लोगों ने किया है, competition थोड़ा heavy है, लेकिन इस बार यह भी है कि post काफी अच्छी निकली है, SBA clerk में तो आपके पास opportunity जो लोग SBA में posting लेना चाहते हैं, और साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा, कई बार बच्चे हमसे पूछते हैं कि SBA clerk के अंदर आपको notification से joining तक total कितना time लगता है, क्योंकि लोगों को दूसरे exams भी देने रहते हैं, तो हमें अगर काई और selection हो गया, तो उसका भी वीडियो हमने बना रखा है, मैं नीचे pinned comment में उसकी भी link शेर कर दूँगा, तो आप महाँ से जाके उसकी पूरी detail देख सकते हैं, इसके लावा अगर आपके मन में और कोई doubt है, तो नीचे comment box में टाइप करें और हमारी channel को like share subscribe करें, आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद